एक समय की बात है, बादशाह अक्बर ने अपने बेगम के जन्मदिन के लिए बहुत ही खूबसूरत और बेशकीमती हार बनवाया था. जब जन्म दिन आया, तो बादशाह अकबर ने वह हार अपनी बेगम को तोफे में दे दिया, जो उनकी बेगम को बहुत पसंद आया अगली रात बेगम साहिबा ने वह हार गले से उतार कर एक संदूक में रख दिया जब इस बात को कई दिन गुजर गए, तो एक दिन बेगम साहिबा ने हार पहने के लिए संदूक खोला, लेकिन हार कहीं नहीं मिला इससे वह बहुत उदास हो गई और इस बारे में बादशाह अकबर को बताया इस बारे में पता चलते ही बादशाह अकबर ने अपने सैनिकों को हार ढूंडने का आदेश दिया, लेकिन हार कहीं नहीं मिला इससे अकबर को यकीन हो गया कि बेगम का हार चोरी हो गया है फिर अकबर ने बीरबल को महल में आने के लिए बुलाबा भेजा जब बीरबल आया तो अकबर ने सारी बात बताई और हार को खोज निकालने की जिम्मेदारी उसे सौंपदी बीरबल ने समय ब्यर्थ किये बिना ही राजमहल में काम करने वाले सभी लोगों को दरबार में आने के लिए संदेश भिजवाया थोड़े ही देर में दरबार लग गया दरबार में अकबर और बेगम सहित सभी काम करने वाले हाजिर थे लेकिन बीरबल दरबार में नहीं था सभी बीरबल का इंतजार कर ही रहे थे कि तभी बीरबल एक गधा लेकर राज दरबार में पहुँच जाता है देर से दरबार में आने के लिए बीरबल बादशा अकबर से माफी मांगता है सभी सोचने लगते हैं कि बीरबल गधे को लेकर राज दरबार में क्यों आया है फिर बीरबल बताता है कि यह गधा उसका दोस्त है और उसके पास जादूई शक्ती है यह शाही हार चुराने वाले का नाम बता सकता है इसके बाद बीरबल जादूरी गधे को सबसे नस्दीक वाले कमरे में ले जाकर बांध देता है और कहता है कि सभी एक एक करके कमरे में जाएं और कधे की पूँच पकड़ कर चिल्लाएं जहां पनाह मैंने चोरी नहीं की है साथ ही बीरबल कहता है कि आप सभी की आवास दर्बार तक आनी चाहिए सभी के पूँच पकड़ कर चिल्लाने के बाद आखिर में गधा बताएगा कि चोरी किसने की है इसके बाद सभी कमरे के बाहर एक लाइन में खड़े हो गए और एक एक करके सभी ने कमरे में जाना शुरू कर दिया जो भी कमरे के अंदर जाता तो पूँच पकड़ कर चिल्लाना शुरू कर देता जहां पनाह मैंने चोरी नहीं की है जब सभी का नंबर आ जाता है तो अंत में बीरबल कमरे में जाता है और कुछ देर बात कमरे से बाहर आ जाता है फिर बीरबल सभी काम करने वालों के पास जाकर उन्हें दोनों हाथ सामने करने को बोलता है और एक एक करके सभी के हाथ सुंगने लगता है बीरबल की इस हरकत को देखकर सभी हैरान हो जाते हैं ऐसे ही सुंगते सुंगते एक काम करने वाले का हाथ पकड़ कर बीरबल जोर से बोलता है जहां पना इसने चोरी की है ये सुनकर अकबर बीरबल से कहते हैं, तुम इतने यकीन के साथ कैसे कह सकते हो कि चोरी इस सेवक नहीं की है क्या तुम्हें जादूई गधे ने इसका नाम बताया है तब बीरबल बोलता है, जहां पनाः यह गधा जादूई नहीं है यह बाकी गधों की तरह साधारण ही है बस मैंने इस गधे की पूँच पर एक थास तरह का इत्र लगाया है सभी सेवकों ने गधे की पूँच को पकड़ा बस इस चोर को छोड़ कर इसलिए इसके हाथ से इत्र की खुश्बू नहीं आ रही है फिर चोर को पकड़ लिया गया और उससे चोरी के सभी सामान के साथ ही बेगम का हार भी बरामत कर लिया गया वीरबल की इस अकलमंदी की सभी ने सराहना की और बेगम ने खुश होकर बादशाह अकबर से उसे उपहार भी दिलवाया इस कहानी से यह सीख मिलती है कि बुरे काम को कितना भी छुपाने की कोशिश करो एक दिन सब को पता चल ही जाता है इसलिए बुरे काम नहीं करने चाहिए